Assalamu alaikum dear students. Today we are going to study lesson number 40 that is substance related and addictive disorders. उसका जो सेकंड पार्ट था सब्सटेंस इंड्यूस्ड डिसऑर्डर्स क्या होते हैं उनके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। सो सब्सटेंस मेडिकेशन जो इंड्यूस्ड डिसऑर्डर्स होते हैं it means आपका जो सब्सटेंस यूज़ करने की वजह से आपको कोई मेंटल डिसऑर्डर हो रहा है तो that is substance induced disorder जो कि ऐसा डिसऑर्डर जो कि सब्सटेंस से इंड्यूस हुआ है, यानी जो सब्सटेंस यूज़ करने की वजह से आपको वो डिसऑर्डर हुआ है that is substance induced disorders और इसमें जो इंड्यूसेस हैं, उसमें स्पेसिफिक जो सब्सटेंस है वो हैं फॉलोइंग सब्सटेंसेस हैं, जिसमें इंटॉक्सिकेशन है विदड्रॉल है साइकोटिक डिसऑर्डर्स हैं और ये सारे सब्सटेंस इंड्यूस्ड डिसऑर्डर हैं। यानी इससे आप सब्सटेंस यूज़ करने से ये डिसऑर्डर हो सकते हैं, जिसमें psychotic bipolar depression anxiety sleep disturbance delirium या न्यूरो कॉग्निटिव डिसऑर्डर्स या सेक्सुअल डिसफंक्शन इंटॉक्सिकेशन के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं इंटॉक्सिकेशन क्या होता है? इंटॉक्सिकेशन मींस आप जितना सब्सटेंस को कंज्यूम करते हैं और वो सब्सटेंस जो है वो आपके फिजियोलॉजिकल चेंजेस करता है या फिर आपके बिहेवियर में चेंज आता है या फीलिंग्स में या फिर थॉट्स में चेंज आता है। सब्सटेंस इंड्यूस्ड डिसऑर्डर्स जो इंटॉक्सिकेशन है इंटॉक्सिकेशन इसको हम देखते हैं कि ये डिपेंड करती है डिफरेंट जो नंबर्स ऑफ फैक्टर्स हैं और वो फैक्टर्स कौन से हैं। इसमें इंटॉक्सिकेशन में हम चेक करते हैं कि टाइप ऑफ सब्सटेंस कौन सा है, यानी आप कौन सा सब्सटेंस यूज़ कर रहे हैं, कैफ़ीन यूज़ कर रहे हैं या फिर आप निकोटीन यूज़ कर रहे हैं या फिर सेडेटिव्स यूज़ कर रहे हैं एंड then dose dose कितनी ले रहे हैं आप, यानी कि मिनिमम है मैक्सिमम है and then route of administration यानी आप किस तरह से एडमिनिस्टर करते हैं, किस तरह से उसको कंज्यूम करते हैं, या फिर आप बाय माउथ ले रहे हैं उसको, या फिर बाय इंजेक्शन ले रहे हैं, या फिर आप बाय स्निफिंग ले रहे हैं उसको and then duration chronicity chronicity यानी उसकी ड्यूरेशन कितनी है, आप कब से उसको कंज्यूम कर रहे हैं and then individual degree of tolerance यानी आपका जो टॉलरेंस लेवल है वो कितना uh, कितना आ चुका है और कितना आपने डेवलप कर लिया है। And then time since last dose यानी कि लास्ट डोज से आप कितना टाइम जो है वो आपको हुआ है उसको छोड़े हुए। And then person's expectation of substance effect यानी कि आपकी जो एक्सपेक्टेशन है उसके इफ़ेक्ट की वो क्या है। And then contextual contextual variables contextual means situations variable situational variables यानी आप किस सिचुएशन में उसको यूज़ करते हैं और कहाँ यूज़ करते हैं, कब यूज़ करते हैं सराउंडिंग क्या होती है आपकी। एंड then withdrawal withdrawal में क्या होता है, यानी आप उस सब्सटेंस को लेना, उसको कंज्यूम करना स्टॉप कर देते हैं, छोड़ देते हैं उसको एंड then आपकी बॉडी जो है वो रिएक्ट करती है और कुछ उसके जो रिस्पॉन्स में कुछ फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं। And then substance induced mental disorders यानी कि आप ऐसे सब्सटेंस की वजह से आपको कोई मेंटल डिसऑर्डर होता है तो उसका जो क्राइटेरिया है वो क्या है?
First of all तो जो डिसऑर्डर है उसमें आपके क्लिनिकल सिग्निफिकेंट डिस्ट्रेस होना चाहिए और रेलिवेंट होना चाहिए मेंटल डिसऑर्डर उससे सब्सटेंस से एंड then evidence होना चाहिए कि आपके पास कि जो सब्सटेंस है वो वाकई ही वो मेंटल डिसऑर्डर्स जो है उसकी वजह बन सकता है। सो, ये डिसऑ ये जो क्राइटेरिया है सिमिलर है जैसे क्राइटेरिया हम बाकी पढ़ते थे कि जो सब्सटेंस मेडिकेशन इंड्यूस्ड जो डिसऑर्डर्स होते हैं सो मेंटल डिसऑर्डर्स की सब्सटेंस की वजह से तो उसमें भी ये सेम क्राइटेरिया है। नेक्स्ट है न्यूरो एडेप्टेशन का जो कॉन्सेप्ट है ये भी इंपॉर्टेंट है कि इसमें आपका जो सी एन एस है यानी न्यूरो एडेप्टेशन कि आपने न्यूरॉन्स जो हैं वो यहाँ सी एन एस वो अडेप्ट कर चुका है और आपकी टॉलरेंस जो है वो डेवलप हो चुकी है। एंड नेक्स्ट टॉलरेंस टॉलरेंस का भी यही कॉन्सेप्ट हम देख चुके हैं कॉन्सेप्ट कि क्या होता है टॉलरेंस और इसमें भी आपकी जो एक टॉलरेंस लेवल जो है वो डेवलप हो जाता है। अब आपको इंक्रीज अमाउंट चाहिए उस सब्सटेंस की जो आप कंज्यूम कर रहे थे सेम इफ़ेक्ट को हासिल करने के लिए। And then D S M five के डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया जो है वो सब्सटेंस रिलेटेड या एडिक्टिव डिसऑर्डर्स के लिए सेम क्राइटेरिया है और इन डिसऑर्डर्स के लिए है जो कि नीचे मेंशन है। नेक्स्ट सिमिलर जो डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया है उसमें प्रॉब्लमेटिक पैटर्न है ऑफ यूज़ का, यानी आप उसको यूज़ कर रहे हैं लेकिन वो इम्पेयरमेंट कॉज कर रहा है आपकी डेली फंक्शनिंग में। और two of the following occurring within a twelve month period, यानी इनमें से अगर दो भी हो रहे हैं और वो ट्वेल्व मंथ के पीरियड में अगर वो सिम्टम्स शो हो रहे हैं then हम उसको डायग्नोज करेंगे। सो सर्टन सब्सटेंस जो है वो बहुत लार्ज अमाउंट में लिया जा रहा है और काफ़ी अरसे से लिया जा रहा है एंड then आप उसको रोकना चाह रहे हैं, स्टॉप करना चाह रहे हैं, लेकिन आप नहीं कर पा रहे। एंड then आप उस पर बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं उन एक्टिविटीज़ में, यानी उसको कंज्यूम करने में, उसको यूज़ करने में। एंड then आपको क्रेविंग होती है, बहुत अर्ज होती है उसको यूज़ करने की, आप बार बार उसको यूज़ करते हैं और उसको स्टॉप करने में फ़ेल हैं, फेलियर हैं। एंड then उसका जो यूज़ है वो दूसरी एक्टिविटीज़ में आपकी इम्पेयर कर रहा है दूसरी एक्टिविटीज़ को, जिसमें आपकी सोशल ऑक्यूपेशनल या दूसरी जो रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ हैं वो भी डिस्टर्ब हो चुकी हैं, वो रिड्यूस हो चुकी हैं, कम हो चुकी हैं। अब जो रिकरेंट यानी बार बार आप उसको यूज़ करते हैं तो ये आपके लिए डेंजरस भी हो सकता है। एंड then tolerance भी आप उसमें डेवलप कर लेते हैं, विड्रॉल जो है उसका वो उसके सिम्टम्स भी आना स्टार्ट हो जाएंगे अगर आप उसको स्टॉप करेंगे। And then for intoxication, intoxication के लिए जो डिफरेंट जो इन्होंने जो सब्सटेंस बताए हैं उसके अलग से हैं। विड्रॉल जो है उसके उसमें अल्कोहल या दूसरे विड्रॉल जो है सिम्टम्स इसके आने स्टार्ट हो जाते हैं और साइंस एंड सिम्टम्स जो हैं वो इम्पेयरमेंट कॉज कर रहे होते हैं। बाकी का क्राइटेरिया सिमिलर ही है। I hope I made it clear. इसको आपने रीड करना है, अंडरस्टैंड करना है। If you read twice, यानी आप उसको दो बार रीड करेंगे या एक पहले समझ के उसको रीड करें एंड then वीडियो को सुनने के बाद दोबारा रीड करें सो that आपको एक अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप हो जाए अच्छे तरीके से और आपकी अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव हो जाए, बेटर हो जाए, आपके कॉन्सेप्ट जो हैं वो सही वाले क्लियर हो जाएँ, आपको आ, हर चीज़ की समझ आ जाए। So uh, share this video with other students and don't forget to hit the subscribe button if you are new to this channel so that आपको लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो फ़ौरन मिलती रहें। और बाकी जो दूसरा चैनल है साइकी सीकर का, वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसको भी ज्वाइन कर लें, उसको भी आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। जैसे आप इस चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं उसको भी सपोर्ट करें सो that हम मिलकर कुछ लर्न करें, कुछ सीखें, अपनी डेली लाइफ में उसको इम्प्लीमेंट करें और चेंजेस लेकर आएँ अपनी लाइफ में, सो that हम उसको डिस्कवर करें साइकोलॉजी के अच्छे वे में एंड then uh, उसको जो है वो अपनी लाइफ में भी यूज़ करें एंड then उसमें जो नेक्स्ट हमारी जो फील्ड होगी जिसको हमने जिस फील्ड में भी ज्वाइन जाना है आपने हॉस्पिटल ज्वाइन करना है या फिर लेक्चरर बनना है या कुछ भी, सो उसमें हमारे लिए ये चीज़ें बेनिफिशियल रहेंगी। So thank you so much. अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।